हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं commonerrors के बारे में, जहां पे हम एरर्स को स्पॉट करेंगे, फाइंड करेंगे, यानी उसको देखेंगे कंसेप्चुअल एनालिसिस के द्वारा। तो चलिए चलते हैं यहाँ पे find out the errors if any, यानी आपको मिस्टेक ढूंढना है, एरर फाइंड करना है अगर कोई है तो। अगर कोई भी मिस्टेक नहीं है तो आपको नो एरर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, टिक करना है, राइट। यहाँ पे फाइव ऑप्शंस दिए गए हैं, A B C D E. तो आप देखेंगे कि प्रत्येक ऑप्शन में आप देखेंगे जो ए दिया हुआ है जहाँ पे है तो उसको स्लैश से आपका सेग्रीगेट किया गया है, इसको ध्यान में रखना है। तो फर्स्ट हम चलते हैं, the logical consistency and adequacy of theory will then be tested by build computer simulation models of it. तो आप यहाँ क्या देखते हैं कि बाय बिल्ड नहीं होना चाहिए, बाय बिल्डिंग होना चाहिए, क्योंकि किसी प्रीपोजिशंस के बाद अगर कोई वर्ब आता है तो हम आईएनजी का वे फॉर्म में चेंज कर देते हैं, इसीलिए बिल्ड का बिल्डिंग हो जाएगा, केवल आईएनजी लगा देना है। जैसे होता है ना thank you for coming, तो फॉर एक प्रीपोजिशन है इसलिए कम का कमिंग हो जाता है। जैसे I have come here for teaching, so teaching for teaching हो जाएगा, टीच नहीं होगा टीचिंग होगा। तो कोई भी वर्ब आता है प्रीपोजिशन के बाद तो हम आईएनजी को में चेंज कर देते हैं, आईएनजी लगा देते हैं उसमें। तो ऑप्शन जो हो जाएगा यहाँ पे डी ऑप्शन में मिस्टेक है। अगला चलते हैं, क्योंकि हमें मिस्टेक ही केवल फाइंड करना पड़ता है, उसको करेक्ट करने की ज़रूरत वहाँ पे नहीं होती, लेकिन हमारे माइंड में होना चाहिए। अब हम नेक्स्ट चलते हैं, houses and schools here remain segregated and economic disparities in the community continue to grow more intractable. यहाँ नो एरर है। तो हम क्या देखते हैं कि हाउसेस एंड स्कूल्स, ये दो की हम बात कर रहे हैं, और ये, ये दो जो होता है वो प्लूरल में आता है, सिंगुलर में नहीं आता है। लेकिन आप देखेंगे वर्ब रिमेन्स, ये सिंगुलर फॉर्म है, क्योंकि आपको पता है कि एस और ई एस लगा के किसी वर्ब में हम उसका सिंगुलर फॉर्म बनाते हैं। ठीक नाउन का उल्टा होता है। नाउन में क्या होता है, एस और ई एस लगा के हम प्लूरल बनाते हैं, जैसे बुक का बुक्स हो गया, कॉपी का कॉपीज हो गया, बेबी का बेबीज हो गया, तो बेबी सिंगुलर हो गया, बेबीज प्लूरल हो गया। लेकिन वर्ब में ठीक उल्टा होता है, अगर कम कहूँ तो कम प्लूरल होगा, लेकिन एस और एस लगा देंगे तो सिंगुलर हो जाएगा। जैसे कम्स सिंगुलर हो गया, गो, गो आपका प्लूरल हो गया, लेकिन गोज सिंगुलर हो गया, तो एस और ई एस लगा देने से सिंगुलर बन जाता है। तो हमें पता होना चाहिए कि सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में एक अग्रीमेंट होता है कि अगर सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर, अगर सब्जेक्ट प्लूरल तो वर्ब भी प्लूरल होता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं हाउसेस एंड स्कूल्स प्लूरल हो गया, क्योंकि हम एक के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पे रिमेन्स ना होके रिमेन हो जाएगा, एस हट जाएगा यहाँ पे। तो मिस्टेक किस में हो गया, मिस्टेक आपका हो गया रिमेन वाले में, राइट। तो आपका ए ऑप्शन सही होगा, मतलब ए ऑप्शन में मिस्टेक है, एरर है।
अब हम आगे चलते हैं, I hope कि आप समझ गए होंगे। आगे हम चलते हैं। To keep the factory doors open, the management has decided as to cut the workforce by a staggering 30%. तो आप देखते हैं कि मिस्टेक कहाँ पे है, तो आपको क्विक करेगा कि, सॉरी, आप यहाँ देखेंगे decided as to cut the workforce, जबकि हमने देखा है कि I have decided to go there, he has decided to go, uh, Goa. तो डिसाइडेड के बाद में टी ओ आता है, टी डबल ओ नहीं आता। तो ये हमें ध्यान देना है कि क्या आता है, टू आता है डिसाइडेड के बाद। तो ये जो प्रॉब्लम है ना टी डबल ओ और एस, ये हट जाएगा और इसकी जगह पे टू आ जाएगा, क्योंकि आप दूसरे सेंटेंस पैटर्न से कंपेयर कर सकते हैं। तो एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, कंपैरिजन बहुत अच्छा है। सेंटेंस का जो पैटर्न आपने कभी पहले पढ़ा हुआ है उसी को कंपेयर कर दीजिए। जैसे कि मैंने यहाँ कंपेयर किया, I have decided to be a doctor, I have decided to be a lawyer. तो डिसाइडेड के बाद टू आता है और टू के बाद तब फर्स्ट फॉर्म आता है। कट तो फर्स्ट फॉर्म है, लेकिन यहाँ एज टू आया है जो कि मिस्टेक है। इस प्रकार से आप इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब लास्ट वन जो है, in a town filled with historical buildings the new mall stands out as monstrosity of glass and concrete. तो आप यहाँ पे क्या देखेंगे कि हमें ये देखना होता है किस टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं, यानी सब्जेक्ट कौन सा है। तो हम देख रहे हैं कि हम यहाँ the new mall के बारे में बात कर रहे हैं, इसके पहले वाला जो है केवल इंफॉर्मेशन है टॉपिक के बारे में, राइट। तो the new mall हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर हो गया, ठीक है, और स्टैंड्स आउट तो सिंगुलर के साथ में स्टैंड्स लगा हुआ है, ठीक है, एस और एस रहता है तो सिंगुलर हो जाता है। तो हम देखते हैं यहाँ सब्जेक्ट वर्ब, ठीक है, यहाँ भी सही है। दूसरी चीज़ हमने देखा है कि in a town, yes everything is fine now, right. तो इसलिए ये आपका एरर जो हो, एरर नहीं है इसमें, तो ई वाले ऑप्शन को हम टिक कर देंगे, क्योंकि हमें कई चीज़ें देखनी होती है। एक तो हम ये देखेंगे इन अ टाउन, ठीक है, कहाँ इन अ टाउन किस चीज़ से, तो फील्ड विथ हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स, तो ठीक है, यहाँ पे भी the new mall ये टॉपिक है, सब्जेक्ट है, स्टैंड्स आउट, ठीक है, क्योंकि इसके साथ में अग्रीमेंट हो गया है, क्योंकि स्टैंड्स भी सिंगुलर हो गया है। कैसा, एज अ मोनेस्ट्रिसिटी, ठीक है। अब मोनेस्ट्रिसिटी अब किस चीज़ का, ग्लास एंड कंक्रीट, क्योंकि ऑफ के बाद प्रीपोजिशन के बाद नाउन आना चाहिए, ये भी सही है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि यहाँ पे ई ऑप्शन आएगा नो एरर का, राइट। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। Thank you. अगर आपके पास में कोई डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिए। Thank you so much.